यह है गोल गप्पों की दुनिया का एक नए आरण जहां मिलते हैं 36 किसम के गोल गप्पे कौन कौन से गोल गप्पे हैं आपके पास पी आई बी कौनों में मौझूद अरमान नंबर वन भेल पूरी में बहुत से आइटम मिलते हैं गोल गप्पे हैं 36 किसम के पहतरीन इनके पास टेस्ट है और उसके बाद अगर इनका गप्पा गोटाला आपने देख लिया और उसकी मेकिंग देख ली तो आप हिल जाएंगे यह हमारी गाठी है सनाब आपड़ी इसने आठ नू आइटम डलते हैं आइए गप्पा गोटाला बनता कैसे है यह देखते हैं पहले यह अलू डाले यह चोले डाले अब यह मसाले डाले हम और यह हमारी इसी तरह की चटनी आ गई है यह मस्टड सोसे और यह स्वोट की चटनी है अधरकी अब यह हमेरी यह भी डाल गई है यह में यह माशलो तीन क्याने खाल ले थे हैं आर आपड़ी इसमें यह महायोम्डाल के पीटा इसमें डल गया यह माइने सिश में नल गया सब कंपनी की सोसी नहीं यह बारवी की सोस है यह स्पाइस इतना नहीं होता जब यह तियार होगा तर्या आप इस वकत प्याई वी में खड़े में यह अर्मान नंबर वन बेलपूरी के इस्टॉल है हमारा इस पर गोलगपे चाटीस तरम के सब कुषर के यह बाराइटी वाली चाट लगाते है वैसे तीन साल हो रहे ता परीछ जोले के डिया है कि लाहर के प्लेट जो पीचे है और गोलगपे नोर्मल еककारीटरर रुपे हैं दाइसार था रुपे-प्लेटरर रुपे इस तरह रुपर के फिलेवर वाले बनाते रहें लोगों पसंद आते रहें इसलिए बढ़ते रहें तो मजीद अभी हमने तर्कीस वकर आभी इस इम डाला तो इतमारे 36 में से 18-20 बहुत जादा चलते हैं और आपके चैनल से यह है कि हमारे पास प्लेटरों के शादी भीया में भी प्लेटर के आड़र आ रहे हैं सर महिंगाई से फरक तो पड़ा है काम में लोग या भी माशले है तो खरीद अभी भी है बहुत हमारे पास सबसे जादा गुल कपा बिखने आला है रेगुलर गुल क जालते हैं और उसमें लोग चोकलेट शीरप डालते हैं जाकि वह लवली बन जाता है पुरा गुल कप्पा है हमारा सबसे ही गुल कप्पा है माशला चे दाने गुल कपे बंदे खा लें तो रोटी खानी तो रोधनी इतना पेट पर जाता उससे बिलकुल बनागे बेल पूरी मेटी चटनी है यह यह डलता है और यह हमारे बेल पूरी का मसाला है जिसमें बहुत सारी चीज़े हैं यह पूरा इस तरह बर देते हैं इसको अपर उसके बाद हम यह जाही डालते हैं यह चिली केचप है पेगाम क्या गेंगे यह यह क्या बस अलभाग सबको इस दो अमान में रखे इस तरह मेंगाई चली है